मीडिया बंदुओं का बहुत बहुत धन्यवाद कि आप शार्ट नोटीस पे इतनी दूर यहां पे पहुँचे आज की जो प्रेसवारता है आपने देखा कि एक मडर होता है अव्तार सिंग का उसके बाद परशासन जागता है और लैंड ग्रैबरों पे शिकंजा कसता है लेकिन क्या सिर्फ एक ही जम्मू में लैंड ग्रैबर है बोला शाह उसके पीछे या उसके जैसे जो लैंड ग्रैबर है वो भी किसी का जब मडर करवाएंगे जब किसी का मडर होगा तो उसके बाद परशासन जागेगा मैं आज लैंड ग्रैबरों की सूची आने वाले दिनों में नाम लेकर सबके बताऊंगा लेकिन आज भी तीन चार लैंड ग्रैबरों जो बड़े बड़े जम्मो किश्मीर के लैंड ग्रैबर हैं उनका नाम को लेने जा रहा हूं सबसे पहला नाम और सबसे बड़ा लेंड ग्रेबर जो की वॉइट कॉलर में जा कर बैठा हुआ है वह तवी विहार suppliers 04 था और यह हैं आप कब को पता ही नहीं कि उस Ainसान न उस इनसाँ ने गोवर्मेंट लैंड जेंडिये की लैंड में फ्लैट भी बनवां दिए प्लाट भी प्लाट भी सेल कर दी है जेडिये की लैंड पे और वो आज भी केई प्लाट सेल कर रहा है और बजालता में भी उसने नहीं छोड़ा वो बजालता में भी जेडिये की लैंड जो है वो सेल कर रहा है आने वाले दिनों में बहुत जल्द ठीक साथ दिन के बाद मैं इसकी पूरी गाथा आपको सुनाऊंगा क्योंकि अगर मैं एक ही नाम लेने लेग पड़ा बाकी लैंड ग्रैबर बच जाएंगे तो इसकी पूरी गाथा जो है वो साथ दिनों के बाद विद प्रूफ आपको बताऊंगा प्रूफ मेरे पास आ चुके है मैं आपको सारी गाथा इसकी बताऊंगा एंडी बारत मुशंट CPI इंक्वाइडी हो वहाँ पे करोर और प्याज जेडिय ने इससे लेना है और केई गुना प्लाट वहाँ पे इसने सेल किये हुए है वो इसकी इंक्वाइडी हो CPI की उसके बाद आपको एक कहानी सुनाने जा रहा हूं एक लेडी बचारी क्रिशन बनती कौन क्रिशन बनती एक लेडी थी रिफ्यूजन थी उस लेडी के हस्बंड का नाम था वाइफ आप वो विड़ो है इस टाइम डिप्टी राम मुचफरावाद की थी उससे सोला कनाल बंदू रख में खस्रा नंबर 48 की जमीन अलाट होती है रूल होती है पर और कुछ लोग रेवन्यू के साथ मिलकर उन्होंने क्या किया उसी के अलफ फार्म की अटार्णी ली कोट में कोट में टार्णी लेने के बाद उस जनाब ने एक जमीन जो है मुठी बढ़नाई में मुठी बढ़नाई में 48 कनाल जमीन खस्रा नंबर 64 और 663 प्लस प्लो कि क्रिश्णा बंती को पता भी नहीं था तुछ तिसरा यहां पर इनकी भूक नहीं मिटी लैंड क्रैपरों की इसी क्रिश्णा बंती के नाम के अलफ फार्म के उपर एक और जमीन एक और जमीन तीस कनाल 16 मर्ले जमीन लाट होती है दिली मेन रोड गंग्याल में 108 रुपे की प्रॉपर्टी जो है जो गौर्वेट की इन्हों ने खा ली जो 108 रुपया इनका खाया है जब कि एक्सियाई का आडर है इंतकाल वर्नाई की जमीन के भी खारिज है और डिली जो मेन रोड गंग्याल की जमीन है उसके भी खारिज है उसके बाद भी उसके बाद भी आप मुझे बताईए उसके बाद भी विजिलेंस जो है वो चलान पेश नहीं कर रही आखिर विजि सर मैंने नहीं देखा आपकी प्रेस कॉंफरेंस के बाद एक दो दिन के अंदर अंदर मैं उनसे खुद भी रूँगा और पूरा चिठा बताऊंगा क्योंकि इसमें कौन से कौन से खकृसरा नमबर के इंतिकाल खारिज हुए हैं आप भी सुन लिजिए खसरा नमबर 778178 doc इसको एट्रीन ब्रट ने भी बोल दिया इसको गुर्मेंन ने है ये एक प्रॉड है है यह कोई जमीन हमने लोट नहीं किई हुई तो यह आप जिपीन मानें है कहां पर हुई इसकी इस्टीचिंटि ने करवाई वह है महेश चंदर स्रमा क्न् चंदर सैमा में पर्वारी था उस टाइम और और दो साल पहले 9 तसील दार यह हुआ है जाने कि रेवनियू डिपार्टमेंट के बड़े से तसीलदार और और पतवारी यह सब मिल जुलकर लैंड ग्रैबरों के साथ और बड़े मनिस्ट्रों के साथ मिलकर यह नेट से नमर बताए तो इस तरह कृष्णा बंती के साथ भी दोखा हुआ सो अरुपे की जमीन गंग्याल में रोड पे शोरूम बने हुए है पेट्रोल पंप बने हुए है वो सारी की सारी जमीने जो है वो सरकार ने खारज कर दिये इनके हिंतकाल एपसी आई ने रिपोर्ट दे दी वर नाई की समीन में रिपोर्ट दे दी तो उसके बाद भी यह जमीन सरकार आपिस कूह नहीं लेरी इनसे पैसा क्यों नहीं लेरी क्यों क्रेपों के जो किडाएदार लोग है उनको प्लॉट नहीं बंटे जाते आपने पिंचने बंद कर दी ग्रीपों को प्लाट नहीं दिये लेकिन सो सो और पुर्फे है जो सरकारों ने इन से लेना है वो सरकार इन से पैसा नहीं ले रही इनकी जमीने खाली नहीं करवारी वहीं पे मैं आपको बात करूं एक और एक जीत जाती है और आप चिकीन मानिए कि अभी भी अभी भी 19 खंस्रा नंबर 19 शनी कमाला प्राइविट पार्टी केस हार जाती है गुवर्ण्मेंट केस अफिसर है उन्होंने 2021 में एप्लिकेशन दे दी थी कि हमें ये जमीन की डिमार्केशन दी जाए ताकि पांच कनाल जो जमीन बची है कम से कम वो तो सरकार को मिल जाए लेकिन नहीं तसीलदार बहू तसीलदार बहू और ये बहू का जितना भी रेवन्यू डिपार्टमेंट ह ये जनाब उसको आए तक दिमार्केशन नहीं दे रहे और मैं बहू बहू रेवन्यू डिपार्टमेंट को चतावनी देना चाहता हूं अगर M.D. बारत बूशन की किसी ने भी अंदर से हल्प की अगर तभी बिहार के अंदर कोई भी कोई भी अगर illegal किसी तरह की दिमार्क मैं सब कुछ बताता जाओंगा और गोला शा केला नहीं था गोले शा के साथ इनका जो स्टाट अप था इनको जो पीशे बैठा हुआ था मजीद नाम का इनसान आपने देखा होगा सिद्रा में सारे रेस्टरेंट तोड़ दिये गे सारे रेस्टरेंट ख़तम कर दिये गे लेकिन एक रेस्टरेंट चल रहा है वहाँ पर वो मजीद का रेस्टरेंट है क्यों चल रहा है उसने स्टे ले लिया क्या बाकी जो रेस्टरेंट वाले थे वो स्टे नहीं ले सकते थे जब डी सी साहब ने बोल दिया कि वो इलिगल जमीन है वो जमीन जो है उसका इंतकाल खारीज हो चुका है तो वो restaurant कैसे चल रहा है जबकि वो गोले शाह के साथ club जो greater class में club है उसमें भी involved था वो बंदा तो उस इंसान के operation क्यों नहीं और तो और फारुक अब्दुल्ला सहाब की कोठी फारुक अब्दुल्ला सहाब की कोठी जो खसरा नंबर छे में पड़ती है और 21 खसरा नंबर की registry किस ने करवाई मजीद ने करवा के दी जो गोले शाह का partner था इन लोगों पर inquiry कब होगी यह लोग का बंदर होंगे यह लोग कब जेल में होंगे आप एक गोले शाह के पीशे तो पड़े हो उसको तो जैसे तैसे काप ने कवर कर लिया लेकिन जो उसके पीछे उटको संभालने वाले उसकी सपोर्ट करने वाले लोग उसके साथ पैसा खाने वाले लोग उसके साथ जमीने हर्पने वाले लोग उनको भी अंदर किया जाए उनको भी पीएसे लगाया जाए उनको भी जेल में ठोका जाए और सरकार अपनी जमीने जो है सबसे वापिस ले धन्यवाद